नमस्कार, News4nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। बिहार विधानसभा चुनाव से ठीक पहले फेरबदल की सियासत देखने को मिल रही है। इसी बीच बिहार की सियासत से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि अब महनार विधानसभा क्षेत्र से rama singh चुनावी रण में उतर सकते हैं। आपको बता दें कि ये खबरें काफी ट्रेंड कर रही हैं कि rama singh अब आरजेडी में शामिल हो सकते हैं। बीते दिन वो आरजेडी दफ्तर पहुंचते हैं, इसके साथ राबड़ी आवास में भी उन्हें देखा जाता है। ऐसा कहा जा रहा है कि rama singh ने तेजस्वी यादव के सामने दो डिमांड रखी है। पहली महनार विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ने की और दूसरी लालगंज सीट से चुनावी रण में ताल ठोकने की। ऐसे में तेजस्वी यादव उनकी बातों को समझने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ की, यहाँ तक कि महनार विधानसभा क्षेत्र से सिर्फ rama singh नहीं बल्कि मुकेश रंजन भी ताल ठोकने का दावा कर रहे हैं। मुकेश रंजन ये दावा कर रहे हैं कि अगर वो चुनावी रण में उतरते हैं उस क्षेत्र से तब रघुवंश प्रसाद सिंह के परिवार भी उन्हें सपोर्ट करेंगे, यानी कि इसका सीधा फायदा राजद को होगा, तेजस्वी यादव को होगा। इसी को लेकर तेजस्वी यादव ने दोनों नेताओं के साथ बैठक की थी। छह घंटे तक ये बैठक चली। आपको हमने खबरें भी दिखाई थी कि किस तरीके से राबड़ी आवास में rama singh की एंट्री होती है, सिक्योरिटी किस तरीके से टाइट होता है और इसके साथ तेजस्वी यादव ने दोनों नेताओं को आमने सामने बिठाकर इस विषय पर बातचीत की है, ये जानने की कोशिश की है कि आखिर किसके दावों में कितना दम है, क्योंकि महा, जो महनार विधानसभा क्षेत्र है वो काफी इंपॉर्टेंट सीट है। ऐसे में rama singh कह रहे हैं कि अगर वो वहां से चुनावी रण में उतरते हैं तो राजपूत वोट बैंक को गोलबंद करके चुनाव जीत सकते हैं। लेकिन मुकेश रंजन कह रहे हैं कि अगर वो वहां से उतरते हैं तो सिर्फ राजपूत वोट बैंक नहीं बल्कि रघुवंश प्रसाद सिंह के परिवार का समर्थन भी उन्हें प्राप्त होगा। ऐसे में इसका सीधा फायदा आरजेडी को होगा। तो तेजस्वी यादव दोनों नेताओं की बात को समझने की कोशिश कर रहे हैं और छह घंटे की लंबी बातचीत दोनों नेताओं को आमने सामने बैठाकर तेजस्वी यादव के साथ की गई है। हालांकि अब तक कुछ निकलकर सामने नहीं आया है कि rama singh क्या लालगंज से चुनाव लड़ेंगे या फिर महनार विधानसभा क्षेत्र से, क्योंकि दो विधानसभा क्षेत्र को लेकर उन्होंने डिमांड रखी है और जो महनार है वहां पर आमने सामने की टक्कर मुकेश रंजन और rama singh के बीच दिख रही है। ऐसे में लालगंज विधानसभा सीट को लेकर भी ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं कि वहां से भी rama singh चुनावी रण में उतर सकते हैं। यानी कि ये खबर बिल्कुल पक्की है कि rama singh की अब एंट्री आरजेडी में होनी तय है, क्योंकि अगर आरजेडी का दामन वो थामते हैं उसके बाद से वो चुनावी रण में उतरेंगे। बीते दिन आपको हमने तस्वीर भी दिखाई थी कि किस तरीके से rama singh की एंट्री राबड़ी आवास में होती है। हालांकि ये वो rama singh है जिनकी दो बार एंट्री को लेकर खबरें चली, लेकिन रघुवंश प्रसाद सिंह के तल्ख तेवर के कारण तेजस्वी यादव ने उनकी एंट्री को तत्काल में रोक दिया था। लेकिन अब क्योंकि रघुवंश प्रसाद सिंह इस दुनिया में नहीं है, ऐसे में तेजस्वी यादव rama singh की एंट्री RJD में कराने वाले हैं और ऐसा माना जा रहा है कि महनार या फिर लालगंज विधानसभा क्षेत्र से वो चुनावी रण में उतर सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4nation। नमस्कार।